आज की वीडियो जो है वो सोलर के हवाले से है और मैं आपको सोलर के बारे में बताऊंगा मैंने सोलर का जो है सैट अप इंस्टॉल करवाया है तकरीबन यह 5.6 किलोवाट का इंवर्टर है साथ में यह 6 प्लेट्स है लॉंजी हीमो एक्सिक 580 वाट की हाफ कट मॉनो क्लास ए ताइड पेनल्स है यह 580 कि मैंने 6 पेनल्स फीलबक और 500 में जो है मैंने절 अजसाफ जैनदावियर टू का इंवर्टर इंवर्टर त्सक्ड़श किलोव सिव жен में hybrid inverter मैंने इसके साथ जो है install करवाया है और मैं कोशिच करूँगा कि आपको इसके बारे में जितना हो सके मैं गाइट करूँ यह जैसा कि आप देख रहे हैं कि inverter यहां पे लगवाया है जो गर की main DB box है उसके साथ मैंने inverter लगवाया है और उसके दिरम्यान में inverter के साथ DB box लगव पिर और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें तो यह हम आगे है च्छत पर और हमने जो है दो अदर स्टेंड लिए है three PV Galvanized स्टेंड है 14 गेंज के 24 सेंड हमने लिए स्टेंड लिए हैं अंगर हम एकन लेते को हमारा जो है उसमरेती फहें लगने थो इसलिए हमने क्याक शेंद में भूलिया थे एंड पर मैं सबका आप इमत भी बताऊंगा कि हमारा total कितना खर्चा आया और यह without battery और without net metering के काम करवाया है net metering और battery के बगएर ही सारा काम करवाया है तो यह हमारी जो है plates जो है वो adjust हो रही है तो मेरी कोशिश थी कि मैं इस्ते भी उपर लगवाँ अपने इस सॉलर पैनल लेकिन वहां पर जो है वह अज़ेस्मेंट नहीं हो पाई वहां पर हमारी टैंकी भी थी और दूसरा यह कि वहां पर यह पूरे भी नहीं आने थे तो इसलिए हमने यहां पर इस साइड पर लगवा लिया है यहां पर यह है कि हमारे यह जो है सुरज की रोशनी काफी हद तक रहती है तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिजली बहुत महंगी हो गई है और सब लोग जो है मौस्ट्री लोग वह सोलर की तरफ आ रहे हैं और हम वेदर जो है उसके पास case क्लावडी होने लग जा और बारिश होने लगई तो उससे पहले जिसे हमारे जैसे ही लगवाग घट है तो हमारी जो है यह six plates है जैसा मैंने आपको पहले बता यह हमारी लोगजी ब्रैंड की है मैंने प्लेट्स लगवाई हैं 580 वाट की कि वग ह हमारा inverter है इसके साथ हमारी 10 प्लेटें लग सकती है 580 वाट की लेकिन जो हमारी कोशिश है कि हम 9 प्लेट्स तक इसको करेंगे क्योंकि जिस बाइस से मैंने लगवाया है उन्होंने बोला है कि आप बेतर है कि नौ प्लेट तक ही लगवाएं क्योंकि कहते हैं कि जाधा लोड नहीं डालना चाहिए जैसे आप इनवर्टर पर थोड़ा सभी जाधा लोड डालेंगे जो उसकी एक लिमिट है उससे जाधा लोड डालेंगे तो आपका जो इनवर्टर है वह ठीक से काम नहीं करेगा और ज्यादा चांस होते हैं कि वह बेंड कर जाता है मतलब जाल जाता है तो इसलिए हम कोशिश करते हैं कि हम उसके जाधा लोड ना डालने वैसे मैंने इनवर्टर भी जो है अच्छे वाला कि अड़ी हमारी अच्छे में टोरी है कि ऐसे जैसे इसके बाद में आपको इसका इनवर्टर के बारे में मैं तो नहीं गांग वह बड़ा हो भी बचांगा और हमारे टोटल चार्जिस कितने हुए हैं वो भी मापूबता हूँगा हमने पहले इसके स्टेंड्स को फिक्स किया है इसके साथ ताके हमारे सोलर पैनल जो है तीक तरीके से लग सकें वो करने के बाद हम इसको प्रॉपर तरीके से इसकी इजस्मेंट कर रहे हैं कोशिश करें जब आप भी सोलर पैनल लगवाएं तो जो उपर वाली साइड है वो जैसे कि आप देख रहे हैं कि क्रीबं तीन चार फुट है और जो नीचे वाली साइड है इसमें भी आपने थोड़ा सा गैप देना है इससे यह होता है कि जब ज़्यादा तेज हवा चलती है तो नीचे से हवा क्रॉस हो और इसके जैसे मैंने तीन प्लेटें इदर को लगवाई है और तीन प्लेटें उससे साइड पे लगी है उसक कम हो जकते हैं कि वाइरिंग का काम हो रहा है यह वाइरिंग का काम ऐसे है जी हमारा इन्वेर्टर अब चलू होगा और यह हमारे बाई जो है वह वाइरिंग का काम कर रहे हैं कि और इस बारे में अबिक अब को बताता हूं पर इस तरह से होता है कर दो Sophie अ तो आपके वावडा से वह इंवेटर लेता रहता है और उसको पूरा करके चलाता रहता है तो इसमें कुसी किसम का कोई कोई भी मसला मिसाइल नहीं होते और इंवर्टर जो है वो आप कोशिच करें अच्छे वाला लगवाएं इनवर्टर का एक यह है कि मौस्ट्री जो आपने ख्याल रखना होता है वो यह होता है कि आपके जो वॉल्टीज है जब गर के अगर उपर नीचे हो तो आपने कई यह वाइरिंग है और नीचे इंवर्टर तक हमारी पाइप में रहें और कवर रहें ताके पारिश बगएस्वेड़ा से और वैसे भी कावर रहें DC flexible 6 mm की 2 core wire है 4 solar panels connection DC flexible single core wire for battery connection क्योंकि हमने इसकी सारी जो है वो wiring करवा लिया अगर हम बार में चाहें तो बैटरी भी लगवा सकते हैं तो यह हमारे बाई जो है वह अभी wiring का काम कर रहे हैं जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा दोस्त है वही काम करता है solar का तो उसने ही सारा काम किया है अब मैं आपको solar के बारे में भी बता दूँ थोड़ा सा solar का जो नाम है वो है crown Xavier 2 hybrid inverter है 5.6 kilowatt का double fan है इसमें और बहुत ही जबर्दस ये inverter है अब भी तक जो है मुझे तकरीबन एक हफता हो गया इसको लगवाए हुए बहुत ही जबर्दस और अच्छी प्रफॉर्मास है इस इनवेटर भी इसके साथ जो हमारा ये DB box लगा है जिसमें भी वाइरिंग कर रहे थे बाई जो DB box है हमारा में DB box इसमें three single pole AC breaker लगवाए है two DC two pole breaker for solar one DC single pole breaker four batteries और दो जो है वो change over breaker लगवाए है एसी के लिए और इसके लावा जो हमारे जो नट बोल्ट्स वगरा जो है रावल पोल्ट्स यूज हूए वाशल यूज हूई है और इसके बाद जो हमारी installation charges थे तो आपको मैं जो है वो टोटल सारा बता देता हूं जो हमारा खर्चा आया है six solar panels मुगए थे शे solar panels थे मेरे एक solar panel जो है वो 23,000 का था टोटल जो शे solar panels आया है वो तकरीबन 1,80,000 के थे उसके बाद हमारा hybrid inverter crown Xavier 2 5.6 kilowatt का वो जो है हमारा आया है 1,95,000 का उसके बाद हमारे दो स्टेंड थे दो स्टेंड हमारे जो 14 gauge के stand के वो तकरीबन आये हैं हमारे 20,000 रुपे के उसके बाद हमारी जो wiring वगरा हुई है वो तकरीबन 18 से 20,000 का हमारा खर्चा हुआ है उसके बाद DB box का जो हमारा खर्चा आया है वो 21,000 रुपया है और जो steel bolts, nut bolts बगरा सारा उसमें material यूज हुआ है वो तकरीबन 5-6,000 रुपय हमारा उस पर खर्चा आया है बिल बना था वो सबाचार लाग बना था कि आज की वीडियो थैंक यूफर वाचिंग लाइक सब्सक्राइब और शेर मैं चैनल इम्रान अरिफ सेक्ट